अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि कोई वीडियो अप्लोड हो तो उसके जानकारी आपको मिल सके चलिए शुरू करते हैं आज हम लोग जिस टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे वह है टॉपिक है कीवर्ड सी लेंग्विज में कीवर्ड क्या होता है इस वीडियो में हम लोग यह जानेंगे तो चलिए शुरू करते हैं कि इसी लेंग्विज में कीवर्ड क्या होता है तो कीवर्ड जो है शी लेंग्विज में तो कीवर्ड का एक निश्चित अर्थ होता है और कीवर्ड का कीवर्ड को यूप करता के द्वारा बदला नहीं जा सकता है अर्थाद की जो यूजर कीवर्ड का यूज करता है तो उनको चेंज नहीं कर सकता है और जो कीवर्ड होते लिखा जाता है उनको के small letters में हम लिखते हैं और सी language में जो keywords है तो total 32 keywords में यूज किये जाते हैं और keywords होते हैं तो keyword का नाम पहले से ही परिवाथीच होता है अर्थाते पहले से ही identify होते हैं keyword जो हते हैं और सी ले में करते हैं और उनकी सब्सक्राइब होता है कि यह नहीं किया सकता है और यह सब्सक्राइब यसे को जो होना तो सब्सक्राइब हएं कर सकते हैं और और कीवर्ड को प्रोग्राम के अंदर विडियेवल्स की तरह उप्योग नहीं कर सकते हैं और इनका अर्थ जो हता है कीवर्ड का तो इनका अर्थ पहले से पहले से इनका अर्थ दिया रहता है वीडियो के पूरा देखें किस्टार्टिंग से जानेंगे क्या होते हैं कीवर् और इन्हें पूर निर्धाय सिंटेक्स के अलावा अर्थों में प्रयोगत नहीं किया जा सकता है और कुछ्छ जोसी कंपाइलर होते हैं तो वो 32 के लावा भी अन्ने कीवर्ट्स को भी सपोर्ट करते हैं कुछ जी कंपाइलर ऐसे होते हैं और सी लेंग्वेज में टोटल हम जो कीवर्ड का यूज करते हैं तो वो 32 कीवर्ड होते हैं और सी लेंग्वेज में 32 कीवर्ड जो है तो यूज किये जाते हैं और एक बाइस ट्रैजिंग से देख लेते हैं पॉइंट्स में क्या होता है कीवर्ड जो होते हैं तो कीवर्ड क और कि बरड होता है और कई वर्ड को हम रख्छी सब्सक्राइब कर 직WAR often कई वर्ड उत्वर्ड जो सब्सक्राइब करक्ते हैं कि पहले लेक्ष़ में वीडि़ फ्लग कर सकते हैं इन एंग्रेजि के जो होई थो इसमान लेटर्स में भी लिखा जाता है वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें वीडियो को भी सेयर करें